राइट नाउ आप सबका तीनों सब्जेक्ट में जो फोकस होना चाहिए वो रिवीजन पर होना चाहिए। हाँ सर हमारा तो अभी केमिस्ट्री का सिलेबस ही खत्म नहीं हुआ। अरे भाई 95% हो चुका ना, तो 95% की रिवीजन कर लो। ये 5% में से ही सारा पेपर थोड़ा आना है, ठीक है, 95% में से आना ना। फिजिक्स पूरी खत्म हो चुकी, उसका रिवीजन करो। मैथ्स पूरा हो चुका, उसका रिवीजन करो। ऑलमोस्ट मैथ्स जो भी है मतलब कि फिनिश वगैरह हो चुका। केमिस्ट्री 95% हो चुका, भाई उसका कर लो, ठीक है ना। ये जो, जो लोग, मैं कह रहा हूँ ना, दुनिया सिर्फ विश्वास करती है कि उसको बहाना मिले किसी तरीके से, आप किसी भी तरह का कोई एक्सक्यूज मिल सके, ठीक है। तो एक्सक्यूज मत ढूंढिए, काम करिए। जितना काम करेंगे उतना ज्यादा नंबर जो है वो इंक्रीज होंगे, ठीक है। आप लोगों ने बड़ी मुश्किल से बहुत सोच समझ के एक बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया था कि आप लोगों ने ड्रॉप करना है, तो ऑब्वियसली इस ड्रॉप ईयर का जो मैक्सिमम फायदा है वो भी आप ही लोग उठाएंगे। अभी भी ठीक है, मैं मानता हूं थोड़ा टाइम बीत चुका है, ठीक है, थोड़ा शायद अगर आप पीछे चल रहे होंगे तो हो सकता है आप में से कहीं ऐसे हो जो कहें सर तैयारी जबरदस्त चल रही है, बेटा बहुत बहुत अच्छी बात है। मान लीजिए कुछ कहेंगे कि सर हमारी सर थोड़ी तैयारी ठीक नहीं चल रही है, बेटा कोई बात नहीं, ठीक है, अभी भी आप उसको इंप्रूव तो डेफिनेटली कर सकते हो। मैं ये तो नहीं कहूंगा ओहो सीधा जी अगर आप थर्टी परसेंट पे आए तो सीधा नाइन्टी नाइन परसेंटाइल या ninety nine point nine nine पे आ जाएंगे, नहीं, मैं उन झूठ बोलने वाले टीचरों में से तो नहीं हूं एटलीस्ट, ठीक है। हाँ, इंप्रूव आप डेफिनेटली कर सकते हैं, चाहे आप सिक्सटी परसेंटाइल पे हो, चाहे आप नाइन्टी परसेंटाइल पे हो, चाहे आप नाइन्टी फाइव परसेंटाइल पे हो, ठीक है, उसमें तो, या नाइन्टी नाइन परसेंटाइल पे हो तब भी आप इंप्रूव कर सकते हैं। कितनी बार बता दिया है, पिछले दस दिनों से एक ही लाइन बार बार रिपीट कर रहा हूं। अपनी कोई भी सब्जेक्ट है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, है ना, आपको ये बात तो मैं जानता हूं, कहीं जाने इस बात से आ, देखने का नजरिया है ना, how do you see it, how, मान लीजिए कोई बच्चा मेरे को रोज मैसेज कर, ऐसे बहुत बहुत सारे मैसेजेस आते भी हैं मेरे को रोज वैसे, ठीक है, सर आज हमने क्या पढ़ा, ठीक है, अपना बच्चे टाइम टेबल भेजते हैं मेरे को ना कि आज हमने ये पढ़ा, ये पढ़ा, ये पढ़ा, ठीक है। अब मैं टीचर, मैं ये भी कह सकता हूँ अबे यार रोज मैसेज कर देता है, क्या इसके पास और कोई काम नहीं है क्या, ठीक है, रोज डिस्टर्ब करता रहता है। सेकंड, मेरे देखने का नजरिया ये भी हो सकता है एज ए टीचर, यार ये कितना ना इसमें टेनेसिटी कितनी है, यार ये कितना अच्छा बच्चा है, रोज जो है मतलब कि अपने टाइम टेबल को भेजता जरूर है, उसको फॉलो भी करता होगा तभी तो भेजता होगा। अब वो देखने का आपका नजरिया है। जैसे मैं कुछ चीजों को बार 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 रोज रिपीट कर रहा हूं आजकल, ठीक है, वही कि आप अपना फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, मैथ हो, वो चैप्टर पूरा रिवाइज करिए, अपनी क्वेश्चन जो सर ने कराया उनको खुद करिए, डीबीपी सॉल्व करिए, अपने पुराने टेस्ट पेपर्स को देखिए।